Hello and welcome back guys to the another video of Mission90% Class 10. So sound chapter पर हम पहुंच चुके हैं फिजिक्स सीरीज की। अगर इससे पहले आपने चैप्टर्स नहीं देखे तो कमेंट में पिन की हुई है एक प्लेलिस्ट फिजिक्स सीरीज की, जाओ उसको चेकआउट करो। उसके अंदर वन बाय वन आपको सीरीज में सभी चैप्टर्स मिल जाएंगे और डिस्क्रिप्शन एक बार चेकआउट कर लेना, सब कुछ लिंक्स वगैरह आपको वहाँ भी मिल जाएंगे। तो देखो यार, sound चैप्टर में है हमारे पास तीन पार्ट्स। तो देखो सबसे पहला पार्ट है हमारा reflection of sound waves and echoes, जिसके अंदर हम ऑब्वियस ही बात है Echoes के बारे में पढ़ेंगे और Sound Waves के बारे में पढ़ेंगे। फिर हमारे पास कुछ पार्ट्स आ जाते हैं फर्दर, जैसे कि हमारे पास फर्स्ट है Natural वाइब्रेशन हो गई, फिर है हमारे पास Damped वाइब्रेशन और फिर है लास्ट में फोर्स्ड वाइब्रेशन। और फोर्स्ड वाइब्रेशन का ही एक पार्ट है हमारे पास Resonance, वो हो गया हमारा सेकंड पार्ट। थर्ड पार्ट है sound चैप्टर का, ये सबसे बड़ा चैप्टर शायद यही है अभी तक हमने जितने भी पढ़े हैं, क्योंकि थर्ड पार्ट में हमारे पास फिर आ जाएंगे characteristics of sound and their nature, जिसके अंदर हम Loudness, Pitch, टिम्बर के बारे में पढ़ेंगे। सो, बिना टाइम वेस्ट किए हम स्टार्ट करने वाले हैं reflection of sound waves and echoes. उससे पहले मैं आपको बता दूं, यहाँ फॉलो कर लेना, कर लेना यार, और फिर वीडियो के एंड में जब ये sound चैप्टर ख़त्म होगा एंड में, ठीक है, हम करेंगे एक कूपन कोड का गिव अवे कह लो, गिव अवे छोड़ो, सभी के लिए वैलिड होगा जो जो इस वीडियो को देखेंगे, इसलिए मेक श्योर आप फॉलो करते रहो सब कुछ, ठीक है। और उसके अंदर आपको रेफरल सिस्टम भी बता दूंगा जो आपको शायद पहले से ही पता है। अगर आप नोट्स की ऐड देख रहे हो, नोट्स की ऐड नहीं देखी तो ये देख लो।
कॉन्ग्रेचुलेशंस।
Thank you.
अब तू भी टेंथ में हो गया, वो भी आईसीएसई बोर्ड।
हाँ यार,
सुना मैंने नाइन्थ की साइंस में 99, वाह मेरे भी इतने ही थे बट टेंथ में, मगर तू तो इतना नहीं पढ़ता था।
तीनों में मिलाकर है।
क्या
ट्यूशन पे हर महीने 400 दिए अलग, सिर्फ 33 ही आए हर सब्जेक्ट।
सभी सब्जेक्ट्स में?
नहीं यार, बाकियों में तो कर लेते हैं, लेकिन फिलूजी, बिलूजी और केमिस्ट्री में दिक्कत है।
तेरा मतलब फिजिक्स, बायोलॉजी और केमिस्ट्री में?
टेंथ में फेल नहीं होना चाहता। तेरे तो अच्छे आए थे, बता दे कैसे।
भाई मैंने तो Mission90 Class 10 के नोट्स वाला पीडीएफ अनलॉक किया था।
क्या मतलब?
अरे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में गूगल फॉर्म का लिंक पिन किया हुआ है, उसे भरो, नोट्स लो, ऊपर से तेरे हर महीने ट्यूशन की हाफ प्राइस मतलब सिर्फ दो सौ रुपीज में पे करो इस यूपीआई आईडी पे और अपनी ईमेल आईडी पे एक दो चैप्टर नहीं पूरे सब्जेक्ट के नोट्स पाओ और ना ही किसी ट्यूशन की जरूरत, सिंपल।
सच में?
और इतना कम पड़े तो ये सुनो, अभी नोट्स अनलॉक करने पे टेलीग्राम पे उनका ऑफिशियल 24/7 सपोर्ट फ्री और इन नोट्स के बेनिफिट स्क्रीन पे देख ले जो इन नोट्स को बाकियों से डिफरेंट बनाते हैं।
Thank you Sanjana.
Thank you छोड़, अभी मैंने तुझे ये बताया तो कूपन कोड के सेक्शन में मेरी यूपीआई आईडी डाल, मुझे भी बीस रुपए मिलेंगे।
हाँ वाह यार, मतलब जितने रेफर उतनी कमाई भी।
और क्या फ्री में थोड़ी बताऊंगी तुझे।
सही है यार, अभी लेता हूँ नोट्स। और दो फेलियर तो मेरे पास भी है, साहिल और आशीष।
कौन? यश?
40 रुपए तो इनके ही बन जाएंगे मेरे, और अभी और भी हैं।
हाँ हाँ बता दे उनको भी।
I hope आपने वो नोट्स की ऐड भी देख ली होगी यार। अगर आप ये नोट्स साथ साथ में बनाओगे तो बेस्ट है, अगर नहीं बना सकते तो वो नोट्स की ऐड आपके लिए ही थी।
देख लो जाकर, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं reflection of sound waves and echoes. Chapter का नाम है हमारे पास sound. तो sound में हम क्या है, आवाज़ के बारे में पढ़ेंगे। तो आवाज़ की ना एक फ्रीक्वेंसी होती है, यहाँ जीरो से शुरू होगी, जीरो से लेकर ट्वेंटी तक, ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी थाउजेंड तक, ठीक है, ट्वेंटी थाउजेंड तक, और ट्वेंटी थाउजेंड के आगे भी हमारी इन्फिनिटी तक लगा लो, ठीक है, बहुत आगे तक जा रही है। अब यहाँ से हमें पता क्या चल रहा है, अब देखो जो हमारी ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी थाउजेंड तक है, क्या है वो हमारी, ये है हमारी इतनी ऑडिबल रेंज। क्या है हमारी ऑडिबल रेंज, यहाँ तक की आवाज़, अगर आवाज़ की sound की फ्रीक्वेंसी ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी थाउजेंड तक है तो उस आवाज़ को हम सुन सकते हैं, ऑडिबल रेंज है वो, ठीक है। हमने सिक्स चैप्टर में स्पेक्ट्रम वाले में देखा था, क्या था हमारा, एक विजिबल लाइट थी, स्पेक्ट्रम हम पढ़ रहे थे, ठीक है। जब विजिबल लाइट से फ्रीक्वेंसी कम हो रही थी तब हमारे पास क्या था, ठीक है, तब हमारे पास था इंफ्रारेड, और ज़्यादा थी तो अल्ट्रा वायलेट। दो वर्ड्स थे, इंफ्रा और अल्ट्रा, वही यहाँ पर आएंगे, देखो कैसे। अब जो आवाज़ ट्वेंटी से कम है, ठीक है, ट्वेंटी से कम हो आवाज़, उसको हम क्या कहेंगे, उसको हम कहेंगे इंफ्रासोनिक। अब ये वर्ड याद रखना, इंफ्रा, ठीक है, इंफ्रासोनिक sound. क्या है ये इंफ्रासोनिक, कि ट्वेंटी से कम है और फाइनली ट्वेंटी थाउजेंड से, से ज़्यादा है, उसको हम क्या कहेंगे, उसको हम कहेंगे अल्ट्रा, ठीक है, अल्ट्रा वर्ड यूज करेंगे, अल्ट्रासोनिक। बस अल्ट्रासोनिक वर्ड है। अब आपको क्या पता चल चुका है, तीन चीज़ें आपको रेंज के बारे में पता चल चुकी हैं, इंफ्रासोनिक, ऑडिबल रेंज और अल्ट्रासोनिक। आखिरी चीज़ मैं आपको बता दूं, जो ये sound है ये जब ट्रैवल कर रही है, इसको एक मटेरियल मीडियम चाहिए ही चाहिए उसकी प्रोपगेशन के लिए, उसको प्रोपगेशन मतलब कि उसको चलाने के लिए, sound सुनने के लिए। अब आप यहाँ खड़े हो, मान लो ये आप खड़े हो, ये आप हो, मैं यहाँ पे खड़ा हूँ। अब यहाँ अगर मैं कुछ बोलूँ और वो आपको सुनना चाहिए, ठीक है, वो कैसे सुनेगा आपको, अगर यहाँ पर कोई मटेरियल मीडियम हो। तो यही है कि sound requires a medium for its propagation. Pen खत्म हो गया, तो I hope आपको समझ आ गया होगा क्या है, sound को एक मीडियम चाहिए उसकी प्रोपगेशन के लिए। इंफ्रासोनिक आपको पता चल गया है, ऑडिबल रेंज का पता ही है, और अल्ट्रासोनिक है हमारी ट्वेंटी थाउजेंड से ज़्यादा की फ्रीक्वेंसी वाली sound, ठीक है, ये सब आपको पता चल चुका है। अब हम रिलेशन पर आएंगे वेव वेलोसिटी, फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ पर। लेकिन उससे पहले आपको ये भी तो पता होनी चाहिए कि ये होती क्या चीज़ें, बताऊंगा। सबसे पहले रिलेशन लिख लो यार। हम लेंगे सबसे पहले वेव वेलोसिटी, ठीक है, इसको वी से रिप्रेजेंट करेंगे। ये किसके इक्वल आएगी हमारी, फ्रीक्वेंसी एफ से, और इसका प्रोडक्ट करेंगे हम वेवलेंथ से।
तो जैसे ही हमने ये किया हमारे पास एक रिलेशन आया v is equal to F lambda, जिसके अंदर हमारे v है वेव वेलोसिटी, f है फ्रिक्वेंसी और लैम्डा है हमारे पास वेवलेंथ। अब इनकी मैं आपको डेफिनेशन करवाऊंगा, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, ध्यान से सुनना यार, ठीक है। तो सबसे पहले वेव वेलोसिटी की लिख लेते हैं, ये रही आपकी स्क्रीन के ऊपर कि वेव वेलोसिटी क्या है, हमारी डिस्टेंस है travel by wave in one second, उसको हम क्या कहेंगे, वेव वेलोसिटी। देखो v is equal to F lambda, इसके अंदर हमने किसकी डेफिनेशन है, ये ये हमारे पास v की, ठीक है। अब ये क्या है, अब देखो वापस डायग्राम पर आते हैं, हमारी प्रोफेशनल डायग्राम है, ये आप हो, ठीक है, ये आप हो और ये हूँ मैं। मैंने कुछ बोला आपसे, मान लो वो उसकी साउंड वेव कुछ इस तरह से गई और ये जाकर आपके, ये आपका कान है, इसके अंदर गई, तब आपको ये आवाज़ सुनी, ठीक है। एक सेकंड के अंदर कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया इस वेव ने, अब मान लो यहाँ से ये जाती जाती एक सेकंड के अंदर इतना डिस्टेंस ट्रेवल किया मान लो। अब यहाँ से आपको समझ में नहीं आ रहा होगा यार, वैसे कह रहा हूँ मतलब कि एक सेकंड के अंदर इस वेव ने मान लो इतना डिस्टेंस ट्रेवल किया, ठीक है, एक सेकंड, दो, तीन, चार, ऐसे करके ये साउंड आपके पास पहुंची कुछ टाइम पीरियड के बाद। तो देखो डिस्टेंस कितना ट्रैवल किया, आप कहोगे सर इतना किया, जी बिल्कुल इतना ही किया। अब देखो इतना डिस्टेंस जब ट्रैवल किया एक सेकंड के अंदर, तो उस डिस्टेंस को हम कहेंगे साउंड की वेव वेलोसिटी। समझ रहे हो, समझ गए होगे यार कितना डिस्टेंस ट्रैवल कर रही है वेव एक सेकंड में, उसको हम क्या कहते हैं, वेव वेलोसिटी कहते हैं। बस फ्रिक्वेंसी आप देखो यार बचपन से पढ़ते आ रहे होगे, अगर नहीं भी पढ़ रहे कोई बात नहीं, अब करा देते हैं यार, क्या दिक्कत है हमें, ठीक है। तो फ्रिक्वेंसी की जो डेफिनेशन है वो क्या है हमारे पास कि number of vibrations made by a particle of medium in one second. अब एक सेकंड के अंदर कितनी वाइब्रेशंस हो रही हैं हमारे पास, उसको हम क्या कहेंगे, उसको हम कहेंगे फ्रीक्वेंसी। ये भी आपके बहुत आसानी है यार। देखो अब जैसे ये हमारे पास डिस्टेंस ट्रेवल कर रही थी, ये है हमारे पास एक वाइब्रेशन, ये कुछ इस तरह से ये गई ऊपर से, ये वापस जहाँ से हमने शुरू किया वहीं पे आने तक का डिस्टेंस क्या है हमारे पास, एक वाइब्रेशन। कहीं से भी शुरू कर सकते हो, अगर यहाँ से शुरू कर रहे हो तो ये क्या होगा, यहाँ से ऐसे जाकर यहाँ तक एक वाइब्रेशन हम काउंट करेंगे। तो I hope आपको समझ में आ रहा होगा। तो इस एक वाइब्रेशन को करने में, ठीक है, तो कितना टाइम लग रहा है ये तो आपको पता नहीं यार, हमें नहीं पता, ठीक है। ये सिर्फ अजम्पशन ले सकते हैं, गैस कर सकते हैं कि हाँ इतना होगा, लेकिन हम ये तो बता सकते हैं ना कि एक सेकंड में कितनी हो रही हैं वाइब्रेशंस। आप कहोगे कैसे, हमने यहाँ पर कहा था कि एक सेकंड मान लो इतना था डिस्टेंस ट्रैवल किया था, यहाँ पे कितनी वाइब्रेशन है, यहाँ पे तो एक भी नहीं है यार, ठीक है। तो समझ रहे हो ना कि एक पूरी साइकिल को कंप्लीट करने में, या जहाँ से शुरू हो रही है उसको एक पूरा साइकिल ऊपर नीचे जाकर वहीं ख़त्म करो, ठीक है। तो ये कितनी हुई, ये तो एक हो गई। अब एक सेकंड में मान लो यहाँ से आवाज़ यहाँ तक पहुँची तो कितनी होती, तो देखो एक, दो, तीन, चार, पाँच, ठीक है, इस तरह से ये छः वाइब्रेशंस हो रही थी एक सेकंड में, मान लो सिर्फ एग्जाम्पशन कर रहे हैं। तो ये क्या है, हमारी फ्रीक्वेंसी है सिक्स।
इस तरह से आती है ये, ठीक है। तो एक सेकंड के अंदर कितनी वाइब्रेशंस हैं उसको हम फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। और वेवलेंथ जो हमारी रह चुकी है यार, देखो ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आप चैप्टर नंबर फोर, चैप्टर नंबर फाइव और चैप्टर नंबर सिक्स से पढ़ ही रहे हो यार वेवलेंथ क्या होती है। लेकिन इसमें कुछ अलग होगा यार, ठीक है। क्या है देख लेते हैं, चलो लिख ही लेते हैं। तो वेवलेंथ है हमारी distance travelled by a wave in one time period. अब टाइम पीरियड क्या है मैं आपको आगे बताऊंगा, ठीक है, इसकी भी डेफिनेशन लिखवाऊंगा आपको, ठीक है। तो डिस्टेंस वेव है जो हमारी, ठीक है, जो वेव है हमारी वो कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर रही है एक टाइम पीरियड में, उसको हम क्या कहेंगे, उसको हम कहेंगे ये वेव लेंथ, ठीक है। तो I hope ये भी आपको समझ में आ गया होगा। समझ में क्या आया है यार, तो टाइम पीरियड की हमारे पास थोड़ी सी इशू आ रही है, तो ये क्या है, तो रिलेशन में मैं आपको इसकी डेफिनेशन लिखवाऊंगा, ठीक है, इसलिए दिक्कत मत लो, ठीक है। तो देखो रिलेशन पहले मैं बता दूं, फ्रीक्वेंसी और टाइम पीरियड का हम कर रहे हैं, और फ्रीक्वेंसी का जो है हमारा रिलेशन वो क्या है, frequency is equal to one by time period, inversely proportional हैं दोनों। बस अगर फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी तो टाइम पीरियड कम होगा, और टाइम पीरियड ज़्यादा हो तो फ्रीक्वेंसी कम हो जाएगी, ठीक है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हैं। अब देखो जो इसमें फ्रीक्वेंसी की हमारे पास डेफिनेशन है वो तो हम यहीं से ले लेंगे कि ये जो है यही फ्रीक्वेंसी की थी, तो ये हम यहाँ पर भी लिख सकते हैं, ठीक है, समझ रहे होगे। लेकिन जो टाइम पीरियड है ये क्या है, टाइम पीरियड कुछ नहीं है यार, ये यहाँ पर मैं लिख ही देता हूँ क्योंकि इतना टाइम लगेगा नहीं। टाइम टेकन बाय, ठीक है, time taken by a wave लिख लो, ठीक है, बाय अ वेव टू, यहाँ पे तो जगह कम पड़ गई यार, क्या करें, देखते हैं, चलो टू कंप्लीट, नोट में घुसा देते हैं, क्या दिक्कत है हमें, ठीक है, टू कंप्लीट वन वाइब्रेशन। तो यार देखो एक वाइब्रेशन क्या होती है ये मैंने आपको यहाँ पर बताया था, ये कुछ इस तरह से। अब इसके अंदर हमें कितना टाइम लग रहा है उसको हम क्या कहेंगे, टाइम पीरियड। अब देखो हमें पता नहीं था कितना टाइम लग रहा है क्योंकि एक सेकंड में काफ़ी वेव्स जा रही थी, लेकिन एक सेकंड में तो पता चल चुका था काफ़ी वेव्स थी, लेकिन एक वेव को एक वाइब्रेशन करने में कितना टाइम लग रहा है वो हमारे क्या है, टाइम पीरियड। अब देखो नोट करेंगे यार, ये तो बहुत समझ में आ गया होगा यार, बहुत आसान चीज़ें थी, सिंपल डेफिनेशंस लिखी है हमने और कुछ नहीं किया, दो रिलेशन है सिंपल, ठीक है। और ये न्यूमेरिकल में काफ़ी यूज़ होगा, इसलिए पहले ही बता देता हूँ, कहीं भी फ्रीक्वेंसी दे रखी हो तो टाइम पीरियड आप कैसे निकालोगे, F equals to one by T का फॉर्मूला यूज़ करके। और यही इसका उल्टा टाइम पीरियड दे रखा हो तो फ्रीक्वेंसी निकालनी पड़ सकती है, तो कैसे निकालोगे, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है तो F equals to one by T आप फॉर्मूला लगाओगे, निकल जाएगा, ठीक है।
अब अब हमारे पास आ जाता है एक इंपॉर्टेंट नोट, इसको हम थोड़ा जूम करेंगे क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो देखो नोट के अंदर हमारे पास है क्या, पहला पॉइंट हम लिखेंगे इसी रिलेशन से रिलेट करके। देखो एफ और टी के बारे में हमने बात की थी, तो जो ये एफ और टी हैं, फ्रीक्वेंसी और टाइम पीरियड, ये किस पर डिपेंड करते हैं, ये हमारा फर्स्ट पॉइंट। ये किस पर डिपेंड करेंगे हमारे, ये डिपेंड करेंगे वाइब्रेटिंग सोर्स ऑफ साउंड। अब यहाँ से क्या है, ये यानी कि ये फ्रीक्वेंसी और टाइम पीरियड हमारे सोर्स पर डिपेंड कर रहे हैं। अब देखो फ्रीक्वेंसी हो गया यहाँ पर, टी हमने पढ़ लिया, टाइम पीरियड बचा क्या, ये वी वेव वेलोसिटी और लैम्डा वेवलेंथ बचे हैं। तो ये भी तो किसी पर डिपेंड करते होंगे, ये तो आपने सोचा ही नहीं यार। जी बिल्कुल ये भी करते हैं। तो ये दोनों हमारे किस पर डिपेंड करते हैं, ये दोनों डिपेंड करते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ मीडियम पर, यानी कि किसी भी मीडियम की क्या प्रॉपर्टीज हैं, ठीक है, उस पर हमारे डिपेंड करेंगे ये वेव वेलोसिटी और वेवलेंथ। अब देखो कलर चेंज हो गया तो वेवलेंथ चेंज हो जाती है, आपको पता है। तो मीडियम की ये भी एक तरह से प्रॉपर्टी ही होती है। आई होप आप रिलेट कर पा रहे होगे, ठीक है, समझ में आ गया होगा। तो दो चीज़ें हैं मेन, एफ और टी हमारे सोर्स पर डिपेंड करती हैं साउंड के, और वी और लैम्डा हमारी प्रॉपर्टीज ऑफ मीडियम पर डिपेंड करती हैं। बस अगर ये चीज़ आपको समझ में आ चुकी है तो अब हम प्रोसीड कर सकते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक मैकेनिकल वेव्स पर। लेकिन उससे पहले आपको ये पता होना चाहिए मैकेनिकल वेव्स होती क्या हैं, तभी हम इनके आगे पार्ट्स कर पाएंगे। तो देखो मैकेनिकल वेव्स बहुत आसान है समझना यार, ठीक है। तो आपने वाइब्रेशन के बारे में पढ़ा था, पीछे क्या होती है हमारे पास, अगर वाइब्रेशन के दौरान ड्यूरिंग वाइब्रेशन ऐसे आप लिख सकते हो, अगर हमारे पास मान लो या तो काइनेटिक एनर्जी हो वो पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाए, या फिर हमारे पास पोटेंशियल एनर्जी हो वो किस में कन्वर्ट हो जाए, काइनेटिक एनर्जी में। अगर ये चेंज ऑफ एनर्जी हो रहा है तो उससे क्या होता है, हमारा Sound Waves प्रोड्यूस होती हैं। तो क्या होती है उनसे हमारी Sound Waves बन जाती हैं यार, ठीक है। ये होने से Sound Waves बन रही हैं, और इन्हीं Sound Waves को हम क्या कहेंगे, हम कहेंगे इनको इलास्टिक वेव्स। अब आप कहोगे मैकेनिकल वेव्स बोल रहे थे, ये इलास्टिक वेव्स क्यों समझा रहे हो, ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ। मैकेनिकल वेव्स का ही दूसरा नाम है हमारे पास इलास्टिक वेव्स। उलझाऊंगा नहीं, बढ़ाऊंगा नहीं, ठीक है, बस इतना याद रख लो। ड्यूरिंग वाइब्रेशन, शुरू में ये दो वर्ड लिख लेना बहुत जरूरी है, ड्यूरिंग वाइब्रेशन ये आपने लिख लिया तो बस काम बन गया। तो क्या होता है ड्यूरिंग वाइब्रेशन, काइनेटिक एनर्जी या तो पोटेंशियल एनर्जी में हो जाए, या फिर if potential energy is converted into kinetic energy then sound waves are produced and those sound waves are called elastic or mechanical waves. ये थी इसकी बहुत आसान सी डेफिनेशन। आई होप आपको समझ में आ गया होगा यार, बहुत इंपॉर्टेंट भी थी, ठीक है। अब देखो मज़ा क्या है इसमें, ये होती हैं दो तरह की, एक हमारे पास है ट्रांसवर्स, ठीक है, ये वेव्स के ही पार्ट करवा रहा हूँ दो, और एक हमारे पास दूसरी तरफ होती हैं लॉन्गिट्यूडनल वेव्स। यहाँ पर लिख लेते हैं, आपने ना ये पढ़ी हुई हैं, अब आप कहोगे कहाँ पर पढ़ी हुई हैं लॉन्गिट्यूडनल वेव्स। नाइन्थ में एक छोटा सा टॉपिक था जिसके अंदर आपने ये पढ़ी थी, शायद से उसकी डेफिनेशन नहीं लेकिन इनका रेफरेंस था उनमें, पढ़ी है तो ठीक है, वरना अभी करवा ही रहा हूँ, क्या दिक्कत है। लॉन्गिट्यूडनल वेव्स और ट्रांसवर्स वेव्स हैं, होती क्या है ये हमारे पास है सबसे बड़ा क्वेश्चन। हमने क्या किया था, एक वेव को पास करवाया था, कुछ इस तरह से मैं बना लेता हूँ इसको। ये हमारे पास वेव थी कुछ इस तरह से, जी बिल्कुल थी, मान लो ऐसी थी, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या देखने को मिल रहा है, क्या मैं ये कह सकता हूँ इससे बना, इस, इस डायग्राम से यहाँ पर पार्टिकल्स की टेंशन ज़्यादा है क्योंकि यहाँ पर पार्टिकल्स ज़्यादा इकट्ठे हो रहे हैं, बेंड आ रहा है, तो यहाँ पर क्या है, पार्टिकल्स की ज़्यादा कंसंट्रेशन होगी, जी बिल्कुल होगी। यहाँ पर कम है तो मान लो यहाँ पर कम के लिए हम ब्लैंक यूज़ करते हैं, और यहाँ पर ज़्यादा आ गई तो यहाँ पर कुछ डार्क हो गया, फिर से कम है और यहाँ पर फिर ज़्यादा है, यहाँ फिर कम है, यहाँ फिर ज़्यादा है, कुछ इस तरह से ये डायग्राम बनेगी। मुझे बताओ क्या ये सही है? यहाँ यहाँ पार्टिकल्स की टेंशन ज़्यादा है और यहाँ यहाँ बीच में इनकी टेंशन कम है, जी बिल्कुल ऐसे ही बनेगी यार, ठीक है। क्या किया, यहाँ से ये हमने ली है जहाँ पर मोड़ आ रहे हैं उनको हमने ज़्यादा डार्क कर दिया, बस बाकी सब सेम है। अब लॉन्गिट्यूडनल वेव्स क्या हैं और ट्रांसवर्स क्या है। देखो ट्रांसवर्स वेव्स क्या है हमारी, जिन वेव्स के अंदर हमारे पास क्रेस्ट, क्रेस्ट, अब ये क्या है क्रेस्ट बताता हूँ, पिज्ज़ा वाली क्रस्ट नहीं है, ठीक है, क्रेस्ट, और एक हमारे पास होता है ट्रफ, क्रेस्ट और ट्रफ्स, ठीक है, ऐसे लगा दिया, प्लूरल बना दिया इसको किसी भी मीडियम में, ठीक है, in a medium, in a medium. अब आपको यार समझ नहीं आ रहा, बताता हूँ देखो कैसे। कोई भी अगर वेव है हमारे पास, उसके अंदर क्रेस्ट और ट्रफ हो तो वो उसको हम ट्रांसवर्स वेव कहेंगे। क्रेस्ट होती है हमारे पास, वो ऊपर से मुड़ रही है, ये चीज़ क्रेस्ट है, ऊपर से इस तरह से गई तो ये जो चीज़ है हमारे पास ये क्या है, क्रेस्ट। और ये नीचे से भी गई थी, ये जो नीचे का मोड़ है लोएस्ट पॉइंट, इसको हम कहेंगे ट्रफ, ठीक है। I hope आपको ये समझ में आ रहा होगा। क्रेस्ट क्या है ऊपर और ट्रफ है नीचे। जब हमारे पास क्रेस्ट और ट्रफ दोनों हों किसी भी वेव में, किसी मीडियम के अंदर, तो उस वेव को हम क्या कहेंगे, ट्रांसवर्स वेव। कंप्रेशंस और रेयरफैक्शंस होते हैं हमारे पास, एक चीज़ है बहुत अच्छी चीज़ है यार, देखो कंप्रेशंस, और दूसरी है हमारे पास रेयरफैक्शंस, ठीक है। कंप्रेशंस और रेयरफैक्शंस क्या होती हैं, जहाँ पर तो ये ज़्यादा कंसंट्रेशन थी, यहाँ यहाँ देख सकते हो यहाँ पर ज़्यादा कंसंट्रेशन है तो ये तो है कंप्रेशंस, और जहाँ पर ये कम है यानी कि पार्टिकल्स खुला एनवायरनमेंट है यहाँ पर थोड़ा, तो ये है रेयरफैक्शंस। अब किसी वेव के अंदर हमारे पास अगर कंप्रेशन और रेयरफैक्शंस हों उसको हम लॉन्गिट्यूडनल वेव्स कहते हैं। अब इनकी एग्जाम्पल होती है हमारे पास, लॉन्गिट्यूडनल की एग्जाम्पल है हमारे पास sound waves in air, sound waves in air, ठीक है। एयर के अंदर अगर हमारे पास Sound Waves हैं तो वो लॉन्गिट्यूडनल वेव्स में आती हैं, और ट्रांसवर्स हमारे पास होती हैं, एग्जांपल याद कर लेना, बहुत होंगी, ठीक है। और ये दो दो वर्ड क्रेस्ट ट्रफ और कंप्रेशन रेयरफैक्शन बहुत है इन वेव्स की डिफ्रेंशिएशन वगैरह के लिए, ठीक है। तो हमारे पास एग्जाम्पल क्या है इसकी, लाइट वेव्स, ट्रांसवर्स की है लाइट वेव्स और लॉन्गिट्यूडनल की है Sound Waves. और ये अगर आपको समझ में आ गई हैं दोनों तो अब हम फर्दर प्रोसीड कर सकते हैं इको पर। तो इको हमारे पास है क्या? अब इको हमारे पास एक नेक्स्ट टॉपिक आ चुका है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यार, मैं पहले ही कह दूं, जो इको है ना हमारे पास, यहाँ पर लिख देता हूँ ई सी एच ओ, ये हर साल आ रहा है, बिना रुके आ रहा है, लगातार आ रहा है, इसलिए कह रहा हूँ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, ठीक है। तो इको हम थोड़ा जूम कर लेते हैं यहाँ पर, इस तरह से इसको समझेंगे, बाकी चीज़ों को आप भूल जाना, ठीक है। अगर पहले लगातार देख रहे हो ना तो एक काम करना, पाँच मिनट रिलैक्स करके आप समझना echo. Echo requirement for reflection of sound waves वगैरह और यूजेज ऑफ इको, ये तीन चीज़ें हैं हमारे पास, ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में इनमें से कुछ ना कुछ पक्का आएगा, लिख के ले लो, पहले कह दिया। अब देखो इको हम शुरू करेंगे इसकी डेफिनेशन से, ये होती क्या है, तो डेफिनेशन लिख लेते हैं यार, ये रही डेफिनेशन आपके सामने। क्या है, द Sound हर्ड, हमें जो साउंड सुनती है, ठीक है, after the reflection from a distant obstacle after the original sound has ceased is called echo. यहाँ से समझ में नहीं आ रहा होगा। तो बेसिकली क्या है, ये हमारे पास मान लो एक वॉल है, ठीक है, ये वॉल है, दीवार, यहाँ से हमने कुछ बोला, यानी कि हमने क्या किया, मान लो मेरा नाम लिया हमने, ठीक है, राहुल बोला हमने बहुत ज़ोर से, तो हुआ क्या हमारे पास, ये जो हमारी साउंड थी राहुल की, तो ये यहाँ तक गई, दीवार से टकराई और फिर रिफ्लेक्ट होकर हमें ये फिर से सुनी, कुछ इस तरह से हमारे कान में फिर से आई। तो जैसे कि हमने कुछ बोला, ठीक है, थोड़ी देर बाद उसी की रिफ्लेक्शन हमें सुनने को मिली। माउंटेन्स में यूजुअली ऐसा होता है, जब हम ज़ोर से बोलें तो हमारे पास एक रिफ्लेक्ट होती है साउंड, उसको हम क्या कहेंगे, इको। तो बेसिकली ये है इको। तो इको आपको समझ में आ गया है यार, देखो क्या है, गूंज, ठीक है, गूंज इसके लिए हिंदी का आसान वर्ड है, किसी आवाज़ का गूंजना, उसको हम इको कहते हैं, ठीक है, ये तो आसान है। अब देखो आपको एक और मज़ेदार बात बताता हूँ, इको सुनने के लिए कम से कम डिस्टेंस 17 मीटर का होना चाहिए। अब 17 मीटर्स तक, यहाँ तक का डिस्टेंस 17 मीटर तो कम से कम होना ही चाहिए। इस 17 सेंटीमीटर के बीच में कुछ भी नहीं होना चाहिए। ये नहीं कि यहाँ पर एक और दीवार है या कुछ और पड़ा है सामान, ही नहीं, खाली होना चाहिए 17 मीटर तक। तो ये तो हो गया कम से कम distance, 17 metre is the minimum, ये समझ के चलना। अदरवाइज क्या होता है, अगर 17 से कम हो तो जो हमारी रिफ्लेक्टेड साउंड है ये मिक्स हो जाती है ओरिजिनल साउंड से और हमें कुछ सुनाई नहीं देती इको। तो ये तो हमारे पास बात हो गई इको का फर्स्ट कमाल का पॉइंट, हमने डेफिनेशन कर ली। अब एक वर्ड है हमारे पास रिवर्बरेशन। अब रिवर्बरेशन है क्या हमारे पास, अब देखो इसको आप कुछ इस तरह से लिखोगे, if there are repeated reflections at a reflecting surface the sound gets prolonged, this effect is called reverberation. अब यार देखो हम क्या करते हैं, मान लो हमने कोई ईको सुनी, लेकिन वो हमें बार बार सुनने की वजह से, देखो एक बार तो नहीं सुनेगा, अगर हम कोई नाम ले रहे हैं तो वो बार बार हमें सुन रहा है, और जो उसकी साउंड है अगर वो प्रोलॉन्ग्ड हो रही है, यानी कि लंबे समय तक सुन रही है हमें, वो बढ़ा चढ़ाकर, यानी कि राहुल कुछ इस तरह से सुन रही है, तो उसको हम क्या कहेंगे, रिवर्बरेशन। आपकी बुक में नोट दिया हुआ है, उसके अंदर ये डेफिनेशन आपको मिल जाएगी। If there are repeated reflections at a reflecting surface the sound gets prolong, this effect is known as reverberation. ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट था जानना, ठीक है। तो इसके अंदर प्रोलॉन्ग वर्ड है जो आपको याद रखना है, ठीक है। अब हमारे पास आ जाती है requirement of reflection of sound waves. अब Reflection Of Sound wave सुनने के लिए हमें क्या क्या चाहिए, देखो इसमें हमारे पास ज़्यादा कुछ नहीं है। एक हमारे पास होता है रिफ्लेक्टिंग सरफेस। रिफ्लेक्टिंग सरफेस के बारे में तो यार देखो आप सबको पता है, ठीक है। रिफ्लेक्टिंग सरफेस बहुत आसान चीज़ है। और एक हमारे पास और चीज़ होती है, वो होती है रिफ्लेक्टिंग सरफेस की इट्स, ठीक है, रिफ्लेक्टिंग सरफेस की वेवलेंथ। इस तरह से लिख लेता हूँ, ठीक है, इसको समझ में आ रहा होगा आपको। अब देखो जो इस रिक्वायरमेंट है Reflection Of Sound wave के लिए, सिर्फ एक रिक्वायरमेंट है, वो है कि size of reflecting surface must be greater than its wavelength. अगर आपको ये चीज़ समझ में आ गई, और ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है यार अभी तक के लिए, छोटी चीज़ है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है requirement for the reflection of sound waves. वो क्या है हमारे पास कि the size of reflecting surface must be greater than its wavelength. तो ये अगर आपको याद हो गया है, बहुत आसान था। तो जल्दी से हम यूजेज ऑफ Echoes पर आ जाते हैं। और यूजेज ऑफ Echoes इसी वीडियो में करने के बाद एक और काम है हमारे पास, कुछ एक छोटा सा फॉर्मूला लिखवाऊंगा, और उस फॉर्मूला के बाद हम चलो यार पहले ये करते हैं फिर बताता हूँ। तो यूजेज में हमारे पास क्या है, Dolphins detect their enemies and obstacles by emitting ultrasonic waves. ये ट्वेंटी थाउजेंड से ज़्यादा है, हम नहीं सुन सकते। And hearing their echo, dolphin सुन सकती है अल्ट्रासोनिक वेव्स को, ठीक है, हम नहीं सुन सकते। तो वो क्या करती हैं, अल्ट्रासोनिक वेव्स को छोड़ देती हैं और उन्हें उनकी इको सुन जाती है किसी ऑब्स्टेकल से या फिर उनके एनिमी से टकरा कर, तो वो पहचान लेती हैं कि कोई एनिमी है और वो बच सकती हैं उससे। तो इको ही, इको का फिनोमिना ही इसके अंदर यूज़ हो रहा है। ये तो हमारा फर्स्ट पॉइंट है। दूसरा है सोनार। सोनार की फुल फॉर्म याद कर लेना, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग। बहुत ही कई बार पूछ लेता है यार एक दो नंबर में एग्जाम है। तो सोनार क्या है, works with the help of echoes in order to detect icebergs. Ships के अंदर ये यूज़ होता है हमारे पास सोनार। समझ में आ गया होगा अब क्या करना है उसको। साउंड वेव छोड़ता है वो, आइसबर्ग से टकरा कर वो रिफ्लेक्ट बैक होती है Echoes, ठीक है, Echoes ही हैं एक तरह से। तो फिर क्या होता है, उनको पता चल जाता है कि आगे आइसबर्ग है, बच के चलो। तो थर्ड है हमारे मेडिकल फील्ड में अल्ट्रासोनोग्राफी, आपने सुना होगा नाम, बहुत इंपॉर्टेंट है, वो भी Echoes की मदद से ही चलता है। तो वो ह्यूमन ऑर्गन्स की इमेज बना देता है। वो कैसे होती है, इको से। इतना ही समझना है। और एक लास्ट हमारे पास एक नोट है, इसका आप स्क्रीनशॉट लेकर एक बार पढ़ लेना, वैसे ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। तीन यूजेस आपने कर लिए हैं। अब हमारे पास एक फॉर्मूला आएगा, जो फॉर्मूला है हमारे पास v equals to two D by T, या फिर कहें d equals to V T by two. यही, यानी कि इसको छोड़ो फिलहाल, इस पर कंसंट्रेट करो, इसी को आगे पीछे कर कर ये लिखा था, वैसे छोड़ो, उलझना नहीं है हमें। V equals to two D by T. अब यहाँ पर ये चीज़ें हैं क्या, पहले तो मैं आपको ये बता देता हूँ, ठीक है। D है हमारे पास डिस्टेंस, v है हमारे पास स्पीड और t है हमारे पास टाइम। इसके रिलेटेड हमारे पास सिंपल न्यूमेरिकल्स आते हैं एग्जाम में, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बता दी आपको। न्यूमेरिकल्स आते हैं तो ये है क्या, ये है हमारे पास time required to listen echo, ठीक है। कोई भी हमें दे रखा होगा कि इतना डिस्टेंस है, इतना टाइम है, इतनी स्पीड बताओ यार कितनी है अगर हमें इको सुन रही है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास क्या है, टाइम रिक्वायर्ड, ठीक है। इसको मैं लिख रहा हूँ आपके सामने, पॉज करके नहीं लिख रहा क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, साथ में लिखो टाइम रिक्वायर्ड टू लिसन, ठीक है। इस तरह से लिखना है आपको, time required to listen echo और इको और Reflection Of Sound. जरूरी नहीं है आपके एग्जाम में इको ही लिखा हो, Reflection Of Sound भी लिखा हो सकता है। तो अगर आपको न्यूमेरिकल के अंदर इस तरह से कुछ देखने को मिले तो आपको क्या करना है, टी को एक तरफ रख दो, टू डी बाई वी आ जाएगा, ठीक है। टाइम रिक्वायर कितना होता है हमारे पास, टाइम टी को इस तरह से लिखकर ये फॉर्मूला कुछ इस तरह से नहीं बन जाएगा। तो time required to listen echo कितना है, टू डी बाई वी, या फिर आपको आसानी से याद करना है तो इस तरह से कर लेना, v equals to two D by T. बस ये छोटा सा न्यूमेरिकल था, इससे रिलेटेड आपके पास एग्जाम में न्यूमेरिकल्स आएंगे ही आएंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है रिक्वायरमेंट वाली। तो इको आपने पढ़ ली है, मैकेनिकल वेव्स के बारे में आपने समझा है थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत क्या इससे रिलेटेड जितना है वो सारा समझ लिया, इससे रिलेटेड जो भी आपने वो समझ लिया। तो अब नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे आपसे Natural, Damped और फोर्स्ड वाइब्रेशन में। इससे अगली वीडियो में हम करेंगे Natural, Damped और फोर्स्ड वाइब्रेशन और Resonance, सबसे इंपॉर्टेंट एग्जांपल्स पढ़ेंगे Resonance की, ठीक है। और फाइनल थर्ड पार्ट में, थर्ड पार्ट होने वाला है इसका, ठीक है, उसमें हम कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ेंगे। थर्टी थर्टी मिनट्स के ही हैं सभी, बहुत आसान है। और हाँ, अगली वीडियो तो यार बीस मिनट के अंडर है, वो देख लेना जल्दी से। अब thanks for watching, thank you.